आज हम एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो की UPSC, SSC और Other Government Examination Point of View से भी इंपोर्टेंट है आज हम अमफान साइकलों के विशह में चर्चा करेंगे So let's start तच्छन की खाड़ी में मत्य हिंसो और सटे हुए बंगाल की मत्य खाड़ी में चक्रवात अमफान आया था भारत मौसम विभाग ने अमफान के बारे में बोरा था कि ये सूपर साइकलों के स्टेज में है भारती मौसम विभाग ने इसके वज़े से औरें के लड़ भी चार किया था तो हम कुछ important points related to सूपर साइकलों के बारे में जानेंगे तो वो important points हैं जैसे कि अमफान 1990 के बाद 3rd सूपर साइकलों है तिस्तरा ऐसा सूपर साइकलों आया है 1990 के बाद पहला सूपर साइकलों 1990 में 4 से 9 मही के बीच में आया था आंदर प्रदेश में उस टाइम साइकलों का कोई नाम नहीं की रखा गया था सेकेंड टाइम बंगला देश में आया था in 1991 जिसका नाम था गोर की तो सूपर साइकलों है क्या सूपर साइकलों में सता के अस्तर पर हावा की गती 222 किलोमेटर परती आवर की हो जाती है जिससे की यह सूपर साइकलों में तबदील हो जाता है ठीक है अब हम कलर कोड के बारे में जानेंगे जैसे की हम फान को और इन अलर्ट में रखा गया तो ऐसे और भी कलर कोड के बारे में चर्चा करते हैं पहला ग्रीन इसका मतलब कोई भी चितावनी नहीं है दूसरा ये लो अगर कई दिनों से मौसम खराब हो तो ये अलर्ट जारी किया जाता है तिसरा औरिंज अलर्ट इसे दुलगहटना की संभावना के साथ बेहत खराब मौसम के रूप में जारी किया जाता है यह लोगों को निकासी के लिए तैयार रहने और खराब मौसम से खुद को बचाने के लिए भी एक संकेत है रिड इलर्ट बेहत खराब मौसम की इस सिती में जारी किया जाता है थैंक यू फ्रेंज आज के लिए इतना है प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, सेयर, कमेंट प्लीज, थैंक यू